Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे Class-2 English की यूनिट 5 हारमनी का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है लिटिल ड्रॉप्स ऑफ वाटर, पानी की छोटी बूंदें। ये एक बहुत छोटी सी पोयम है, लेकिन बहुत कुछ सीखने को इससे आपको मिलेगा और इसमें बहुत से न्यू वर्ड्स भी आए हैं। तो पहले हम उनके मीनिंग समझते हैं, उसके बाद चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। तो पहला वर्ड है ड्रॉप्स। ये चैप्टर के नाम में भी आया है। ड्रॉप मतलब होता है बूंद, ड्रॉप्स मतलब बूंदे, ग्रेन्स दाने, सैंड रेत, माइटी विशाल या बहुत बड़ा, ओशियन महासागर, प्लेजेंट सुखद, काइंडनेस दया, डीड काम, वार्मथ जोश, स्प्रेड फैलाना, हैप्पीनेस खुशी। ये जितने भी न्यू वर्ड्स हैं इनको बोलना कैसे है, प्रोनाउंस कैसे करना है, वो भी आप ध्यान से सुनेंगे। एक बार फिर से देखते हैं। हैप्पीनेस खुशी, स्प्रेड फैलाना, वार्मथ जोश, डीड काम, काइंडनेस दया, प्लेजेंट सुखद या सुहावना, ओशियन महासागर, माइटी विशाल या बहुत बड़ा, सैंड रेत, ग्रेन्स दाने, ड्रॉप्स बूंदे। ओके, अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। So little drops of water, पानी की छोटी बूंदे। देखो ये है little water drops. So little drops of water, then little grains of sand, sand रेत के छोटे दाने। देखो ये है रेत, सैंड, और इसका जो एक, अ, कण है, एक दाना है, वो बहुत ही छोटा होता है। तो रेत के, सैंड के जो लिटिल ग्रेन्स होते हैं, ये बहुत छोटे छोटे दाने होते हैं। Make the mighty ocean, make मतलब बनाना, बनाते हैं विशाल बहुत बड़ा ओशियन। ओशियन मतलब महासागर, जिसमें बहुत सा पानी हो। आपको पता होना चाहिए कि हमारी अर्थ पर सिर्फ 5 ओशियंस हैं, 5 महासागर हैं। इनके बारे में आप बड़ी क्लासेस में पढ़ेंगे। सो ये बनाते हैं माइटी ओशियन, बहुत बड़ा महासागर, एंड the pleasant land, और प्लेजेंट सुखद और सुहावनी लैंड, जमीन।
So little drops of water, पानी की छोटी बूंदे, लिटिल ग्रेन्स ऑफ सैंड, रेत के छोटे कण, छोटे टुकड़े, मेक the mighty ocean, ये बनाते हैं बहुत बड़ा महासागर, एंड द प्लेजेंट लैंड, और प्लेजेंट सुहावनी ज़मीन। छोटी छोटी पानी की बूंदें मिलकर ही बहुत बड़ा ओशियन बनता है। These little drops of water make the mighty ocean. Okay, ये ओशन किससे बना है? पानी की छोटी छोटी बूंदों से ही तो बना है। और इसी तरीके से सैंड के जो छोटे ग्रेन्स होते हैं, लिटिल ग्रेन्स होते हैं, little grains of sand make the pleasant land. अगर इस लैंड को, ज़मीन को आप देखें, बहुत प्लेजेंट सुहावनी लग रही है। ये किससे बनी है? ये छोटे छोटे सैंड के ग्रेन से बनी है। एक एक ग्रेन ने, एक एक कण टुकड़े ने सैंड के, रेत के मिलकर इस इतनी बड़ी प्लेजेंट लैंड को बनाया है। Okay, so hopefully first answer आपको समझ में आ गया होगा। Little drops of water, little grains of sand make the mighty ocean and the pleasant land. आगे है little words of love, little acts of kindness, little deeds of warmth, spread smiles and happiness. Little words of love, प्यार के छोटे छोटे शब्द, लिटिल एक्ट्स ऑफ काइंडनेस, दया के छोटे छोटे एक्ट्स, एक्ट्स मतलब एक्शंस, जैसा आप किसी के साथ व्यवहार करते हैं, उनके साथ एक्ट करते हैं, तो अगर आप काइंडनेस के साथ, दया भाव के साथ दूसरों के साथ एक्ट करेंगे, उनको, उनसे प्यार से बात करेंगे, जो वर्ड्स हैं आपके वो फुल ऑफ लव होंगे। लिटिल डीड्स ऑफ वार्मथ, आप जो काम करते हैं, डीड मतलब करना, छोटे छोटे काम आप करेंगे वार्मथ के, वार्मथ मतलब जोश वाले, एक पैशन के साथ, उत्साह के साथ आप काम करेंगे। स्प्रेड स्माइल्स एंड हैप्पीनेस, तो आप स्माइल्स, दूसरों को खुशियाँ, अ, उनके चेहरे पर एक हंसी और हैप्पीनेस, खुशियाँ फैलाएंगे। ओके, तो आपके जो लव के लिटिल वर्ड्स हैं, काइंडनेस के लिटिल एक्ट्स हैं, वार्मथ के, अ, लिटिल, वार्मथ के लिटिल डीड्स हैं, वो हैप्पीनेस और स्माइल्स को स्प्रेड करते हैं। तो मतलब छोटे-छोटे एक्शंस ही मिलकर एक बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं। अगर आप बहुत थोड़े से प्यार भरे शब्द किसी को बोलें, उनके साथ अच्छे से बिहेव करें, काइंडनेस के साथ एक्ट करें, वार्मथ वाले, जोश वाले काम करें, तो इसी से ही आप लोगों को खुश कर सकते हैं, खुशियाँ फैला सकते हैं। जैसे कि एक एक जो सैंड का ग्रेन है, रेत का कण है, वो मिलकर एक प्लेजेंट सुखद लैंड, ज़मीन बनाता है। वाटर की एक एक बूंद मिलकर ही माइटी ओशन बनाती है।
Okay, so ये पोयम है। होपफुली आपको अच्छे से समझ में आ भी गई होगी और जो मैसेज है पोयम में वो भी क्लियर हुआ होगा। न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। सो वर्ड्स हैं, नॉटी तो नहीं है, माइटी है। वैसे नॉटी मतलब होता है शैतान, शैतानी करना, शरारत करना। प्लेजेंट सुखद, सुहावनी। काइंडनेस दया भाव। पीसफुल, ये भी वर्ड नहीं आया है चैप्टर में। वैसे पीसफुल मतलब होता है शांति से, पीस मतलब शांति, और ओशन मतलब महासागर। ओके, चलिए क्वेश्चन Answers पर आते हैं। Let us speak, ये स्पीकिंग एक्टिविटी है। Say all the words that come to your mind when you think of the word water. जब आप कहीं भी वाटर वर्ड सुनते हैं तो सोचिए कौन-कौन से, अ, वर्ड्स आपके माइंड में आते हैं, वो सब वर्ड्स आपको लिखने हैं। तो पानी का नाम सुनते ही एक तो रेन, बारिश हमारे माइंड में आती है। पानी का नाम जब आप सुनते हैं तो रिवर, नदी आपके माइंड में आती है। Then, अ, ड्रॉप, पानी की बूंदें हमारे माइंड में आती है, वाटर ड्रॉप्स। ये मैं अपना बता रही हूँ, आपके माइंड में अगर इसके अलावा भी कोई चीज़ आए तो वो भी आप लिख सकते हैं। और पानी का जब हम नाम सुनते हैं कुछ वाटर एनिमल्स भी हमारे माइंड में आते हैं, जैसे कि पानी का नाम सुनते ही फिश हमारे माइंड में आती है, मछली। और ऑक्टोपस आ सकता है आपके माइंड में, जो कुछ आप जितने भी वाटर एनिमल्स लिखना चाहे। Then, uh, swimming pool आ सकता है आपके माइंड में, स्विमिंग पूल। और, uh, लेक आ सकती है आपके माइंड में, लेक, जो कुछ वाटर बॉडीज़ हैं। अभी हमने ओशन पढ़ा, ओशन आपने देखा, तो शायद वाटर सुनते ही ओशन आपके माइंड में आया हो, ओशन। और कुछ एक्टिविटीज़ भी आ सकती है जिनमें आप, अ, वाटर यूज़ करते हैं, जैसे पानी का नाम सुनते ही आपको, अ, प्यास, अ, एक वर्ड है, जब आपको प्यास लगती है पानी याद आता है, तो वो हो सकता है थर्स्टी। थर्स्टी मतलब प्यासा, वो आपके माइंड में आए। पानी का नाम सुनते ही नहाना आपके माइंड में आ सकता है, बाथ, बेदिंग एंड कुकिंग, खाना बनाना, उसके लिए भी पानी की ज़रूरत है। वाटरिंग प्लांट्स, अ, पौधों को पानी देना, वो आपके माइंड में आ सकता है। या फिर जब आप पानी सुनते हैं तो बोट आपके माइंड में आ सकती है, क्योंकि बोट पानी में चलती है। शिप आपके माइंड में आ सकता है। बहुत से वर्ड्स हैं जो वाटर से रिलेटेड है। ये जितने भी वर्ड्स हमने लिखे हैं, अ, सभी कहीं ना कहीं पानी से जुड़े। स्विमिंग आपके माइंड में आ सकता है, उसके लिए पानी की ज़रूरत होती है। स्विमिंग इधर लिख देते हैं, स्विमिंग। अ, बोटिंग भी आपके माइंड में आ सकता है। Washing, uh, brushing your teeth, brush करना आपके माइंड में आ सकता है, उसके लिए पानी की ज़रूरत है। एंड फ्लड, बाढ़ आपके माइंड में आ सकता है, अगर आपने कभी देखी हो, जहाँ बहुत सारा पानी हो जाता है, जिसकी वजह से, अ, कई बार लोगों की प्रॉपर्टी को नुकसान होता है, लोगों की डेथ हो जाती है, तो फ्लड आपके माइंड में आ सकता है। या फिर, अ, ड्रिंकिंग आपके माइंड में आ सकता है, पानी पीते हैं आप, ड्रिंकिंग वाटर एंड कोई पॉन्ड अगर आपने देखा हो वो आपके माइंड में आ सकता है। ये बहुत से वर्ड्स हैं जो वाटर से रिलेटेड है। रेन, रेन तो ऑब्वियसली जब बारिश होती है तो पानी ही नीचे गिरता है। रिवर में भी पानी होता है। वाटर ड्रॉप्स हमने अभी पढ़ा तो पानी का नाम सुनते ही हो सकता है पानी की बूंद आपके माइंड में आ जाए। फिश पानी में रहती है, स्विमिंग पूल में पानी होता है, अगर आपने रिसेंटली देखा है वो भी एकदम से आपके माइंड में आ सकता है। लेक, झील जिसे हम हिंदी में बोलते हैं। ओशियन, समुद्र जिसमें बहुत सा पानी होता है, सबसे बड़ी वाटर बॉडी है ये। थर्स्टी, पानी सुनते ही प्यास आपके माइंड में आ सकती है, पानी पीना आ सकता है, ड्रिंकिंग, बाथ नहाना आ सकता है माइंड में, कुकिंग खाना बनाना, बोट बोटिंग करना आ सकता है, स्विमिंग, ब्रशिंग, फ्लड। फ्लड मतलब होता है बाढ़। ये वर्ड अगर आपने सुना है आप लिख सकते हैं, अदरवाइज छोड़ भी सकते हैं। इसमें से जो भी जिन वर्ड से आप फेमिलियर है, पहले से जिन्हें जानते हैं वो आप लिख देंगे। इसके अलावा भी कोई वर्ड है जो वाटर से रिलेटेड है, वाटर टैंक आपके माइंड में आ सकता है, नल टैप आपके माइंड में आ सकता है जब आप पानी पीने जाते हैं नल से, ओके, टैंक, ये भी कुछ वर्ड्स हैं, ओके, पॉन्ड, जितने भी मैक्सिमम वर्ड्स आप लिख सकें related to water. Okay, next, now we all use water for many things. हम सभी पानी यूज़ करते हैं बहुत सारी चीज़ों के लिए। Discuss about it in the class. Class में आप डिस्कस करेंगे। तो पानी हमें कहाँ कहाँ चाहिए? सबसे पहले तो अभी हमने कुछ देखा, ड्रिंकिंग के लिए ज़रूरत है, नंबर वन ड्रिंकिंग, ये डिस्कशन के लिए क्वेश्चन है। फिर क्लीनिंग, घर की साफ सफाई के लिए ज़रूरत होती है, मॉपिंग आप करते हैं या वैसे पानी से क्लीनिंग करते हैं। Then cooking हमने देखा, खाना बनाने में पानी की ज़रूरत है, कुकिंग, और ब्रशिंग में पानी की ज़रूरत है, ब्रश करने में, नंबर फोर ब्रशिंग। स्विमिंग में पानी की ज़रूरत होती है, स्विमिंग। बोटिंग में पानी की ज़रूरत है, नंबर सिक्स। ये वो काम नहीं है जिसमें जैसे स्विमिंग और बोटिंग ये सिर्फ हम एंजॉयमेंट के लिए करते हैं, कोई ज़रूरी काम नहीं है स्विमिंग, बोटिंग, लेकिन ये चीज़ें हैं जिनमें पानी चाहिए। बोटिंग आप बिना पानी के नहीं कर सकते। Then farming, farmers को खेती करने के लिए, फार्मिंग के लिए पानी की ज़रूरत है, फसलों को उगाने के लिए वाटरिंग प्लांट्स आप लिख सकते हैं, लेकिन वो फार्मिंग में ही आ जाएगा। Then जितनी भी फैक्ट्रीज़ हैं उनमें पानी की ज़रूरत है, तो इंडस्ट्री में आप लिख सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में, लेकिन आप सेकंड क्लास में बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो लिख सकते हैं, लेकिन क्लास में ये पॉइंट आप बोल सकते हैं, फॉर जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी, बिजली बनाने में पानी की ज़रूरत होती है। Then घर बनाने में पानी की ज़रूरत होती है, for construction also. In industries, industries में पानी की ज़रूरत होती है। चलो हम लिख देते हैं, आप चाहे तो इन पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकते हैं, अदरवाइज छोड़ भी सकते हैं। जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी मतलब होता है बिजली, ठीक है। Then, uh, in industries, industries में पानी की ज़रूरत है और कंस्ट्रक्शन में पानी की ज़रूरत है। अगर आपने कभी कोई बिल्डिंग बनते हुए देखी हो, कंस्ट्रक्शन, तो उसमें आप देखेंगे जो मेसन है, अ, पहले वो, अ, सैंड, सीमेंट, इन सबको पानी में घोलता है, उसके बाद उसको यूज़ करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट, अ, एक रह गया इसमें। आप कंस्ट्रक्शन की जगह या इंडस्ट्रीज़ की जगह आप, अ, वॉशिंग क्लोथ्स भी लिख सकते हैं। ये हम नहीं, पहले नहीं लिखा था, बहुत बेसिक सा पॉइंट है ये। तो वो चीज़ें हैं जो आप अपनी डेली लाइफ में देखते हैं। वॉशिंग के लिए, वॉशिंग कुछ भी हो, चाहे डिशेस वॉश करनी हो आपको, बर्तन धोने हो या क्लोथ्स, अ, कपड़े धोने हो या फ्लोर को धोना हो या अपनी गाड़ी को धोना हो, वॉशिंग में पानी यूज़ होता है, ठीक है। इसमें आप washing clothes, washing utensils, washing, अ, जब आप वेजिटेबल्स या फ्रूट्स को धोते हैं उसमें भी पानी चाहिए, ठीक है। तो बहुत जगह हमें पानी की ज़रूरत है। विदाउट वाटर, पानी के बिना आप लाइफ को इमेजिन ही नहीं कर सकते, पॉसिबल ही नहीं है अर्थ पर लाइफ। ओके, चलिए next. Now look at the picture and describe what you see. ये दो पिक्चर्स गिवन है। ये डे टाइम की पिक्चर है, इसमें, अ, सूरज जो है वो चमक रहा है, the sun is shining brightly. Then यहाँ पर ये एक रिवर है, इसमें पानी, वाटर फ्लो कर रहा है। एक, अ, देयर is a boy जो पतंग उड़ा रहा है। फिर ये एक लड़की है जो अपने डॉग के साथ बॉल से खेल रही है। ये बच्चा है जो, अ, फिशिंग कर रहा है। And there is a girl, she is reading, वो पढ़ रही है। फिर दूसरी पिक्चर है नाइट टाइम की, इसमें आसमान में चाँद और तारे चमक रहे हैं, moon and stars are shining in the sky. फिर जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उससे जो रोड्स हैं हमारी स्ट्रीट्स हैं उन पर लाइट है। फिर यहाँ पर मोस्टली नाइट टाइम में ज़्यादातर एक्टिविटीज़ आपको नहीं दिखाई देगी, लोग सो रहे हैं और वॉचमैन अपना काम कर रहा है, ठीक है, वॉचमैन is on duty. तो अगर आपको इनके बारे में लिखना है तो आप लिख सकते हैं that in picture 1 the sun is shining brightly. यहाँ पर काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ हो रही है। ब्राइटली, सूरज ब्राइटली चमक रहा है। Then, uh, the water is flowing in the river, water is flowing, पानी नदी में बह रहा है, इन the river. और क्या हो रहा है यहाँ पर, a boy is flying kite, अ बॉय is, इसमें नंबर्स दे देते हैं, first sentence, second, third activity है, boy is flying kite. Then और क्या है, a girl is playing with a ball alongside her dog. A girl and her dog is playing, are playing with the ball. Number, uh, 4, a girl and her and her dog are playing with a ball. Then a boy is fishing. Number 5, a boy is fishing and a girl is reading. Number 6, a girl is reading a book. A girl is reading. चलिए, एक लड़की है जो पढ़ रही है। अब second picture, in second picture it is night time, ये रात का समय है। चलो रेड से लिखते हैं, it is night time, night time, T time. और रात में क्या हो रहा है? Moon and stars are shining in the sky. Moon and and stars are shining in the sky. And then, uh, street lights illuminate the roads, uh, the, uh, streets. Number 3, street, यहाँ पर लिखते हैं number 3, street, street lights, L I G H T S, illuminate, illuminate करना मतलब चमकाना, जैसे रात में स्ट्रीट लाइट जलती है तो रोड, अ, रोशन हो जाती है एक तरीके से। Illuminate the streets, S T R double E T S. Then, everyone is sleeping, सभी सो रहे हैं। नंबर 4, सिर्फ वॉचमैन ड्यूटी पर है। E V E R Y O N E, everyone is sleeping, S L double E P I N G. And number 5 आप लिखेंगे, uh, the watchman is on duty, the watchman is on duty. Okay, चलिए नेक्स्ट।
Now listen to the directions and fill the colours. इसमें टीचर्स आपको डायरेक्ट करेंगी, ये क्लास की एक्टिविटी है और जैसा वो बोलेंगे वैसा आपको करना है। टीचर अगर कहेंगे कि, अ, कलर ऑल द लीव्स, सभी लीव्स को कलर करो, तो जितनी भी लीव्स हैं उनको आपको कलर करना है ग्रीन कलर से या किसी भी कलर से, लीव्स क्योंकि ग्रीन ही होती है। तो जैसा वो बोलेंगे वैसा ही आपको करना है। उसमें वो बोलेंगे कि, अ, colour wings of the bird, bird के विंग्स को, पंखों को कलर करिए, तो सिर्फ आप विंग्स को करेंगे, बर्ड को कलर करिए, हाउस को कलर करिए। तो जैसा वो बोलेंगी इस, इसमें पिक्चर में वैसा ही आपको करना है, ठीक है। तो ये क्लास की एक्टिविटी है। टीचर आपको कहेंगी री कलर द बर्ड्स, तो आप बर्ड्स को कलर करेंगे, colour the leaves, colour the plants. Okay, next, now draw one thing you feel would help us to make our earth a more beautiful place. Earth को, हमारी धरती को आप कैसे बहुत और सुंदर जगह बना सकते हैं, उसके लिए एक पिक्चर आपको यहाँ पर ड्रॉ करनी है। अर्थ आप जानते हैं हमारी धरती बिल्कुल राउंड है, तो एक राउंड फिगर आप बनाएँगे, ये हमारी अर्थ है। और क्या चीज़ आपको लगता है कि अर्थ को और ब्यूटीफुल बनाती है? पीपल, लोग बनाते हैं, यहाँ पर जो पेड़ है वो बनाते हैं, पानी से अर्थ ब्यूटीफुल है, फ्लावर्स आप बना सकते हैं, फ्लावर्स सभी को अच्छे लगते होंगे, फ्लावर्स अर्थ को ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाती है। तो कुछ इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं क्या आप ड्रॉ कर सकते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो, एक तो ऐसे आप एक हैप्पी अर्थ ड्रॉ कर सकते हैं, उसमें वाटर भी है, ग्रीनरी भी है, फ्लावर्स भी है, और इधर सन है, मून, अ, इधर, अ, मून और स्टार्स हैं। तो ये अर्थ को ब्यूटीफुल बनाती है ये चीज़ें, ये आप ड्रॉ कर सकते हैं। या फिर ये इस तरीके से ये पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हैं, इसमें भी वही ग्रीनरी है, अर्थ ब्यूटीफुल ग्रीनरी से, अ, जो वाटर है ब्लू कलर का, उससे वाटर को शो करेंगे, प्लांट से, इन्हीं से ही अर्थ ब्यूटीफुल है। एक ये पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हैं, ब्यूटीफुल अर्थ, और फिर ये सब चीज़ें ड्रॉ करके इसमें, अ, बोट्स भी हैं, फिर अगेन फ्लावर्स हैं, काइट है, अनदर एग्जाम्पल। ओके, तो यहाँ पर कोई भी क्रिएटिव पिक्चर आप ड्रॉ करेंगे। Now let us write, अभी राइटिंग की एक्टिविटी है। Answer the following questions. Match the words in column A. Column A में जो वर्ड्स हैं उन्हें मैच करना है with words in column B, column B के वर्ड्स के साथ, and complete the phrases from the poem. और पोएम में जो फ्रेजेस हैं उन्हें कंप्लीट करना है। ग्रेन्स ऑफ, ग्रेन्स मतलब कण, अ, जो दाने हैं वो किसके हैं? काइंडनेस, सैंड, लव या वाटर। तो ग्रेन्स हैं सैंड के, ग्रेन्स ऑफ सैंड यहाँ से आप मैच करेंगे। ड्रॉप्स ऑफ वाटर, पानी की बूंदें हैं। डीड्स ऑफ काम है हमारे काइंडनेस वाले, जो दया भाव दिखाने वाले काम हैं। डीड्स या एक्शंस, एक्ट्स एक ही बात है, वो होंगे काइंडनेस के। And words of love, words हमारे होने चाहिए फुल ऑफ लव, प्यार से भरे हुए। Next is in the poem we talked about drops of water. Poem में हमने पानी की बूंदों के ड्रॉप्स के बारे में बात की। We use the word drops with liquid. जब हम ड्रॉप्स यूज़ करते हैं तो हमेशा लिक्विड चीज़ों के साथ यूज़ करते हैं। लिक्विड आप समझते हैं जिनको आप पी सकते हैं, जो बह सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें टेबल, टेबल लिक्विड नहीं है तो आप ड्रॉप ऑफ टेबल नहीं बोल सकते। लेकिन, अ, जैसे, अ, चाय है वो लिक्विड है तो आप ड्रॉप ऑफ टी बोल सकते हैं, वो चल जाएगा। एक ड्रॉप चाय की एक बूंद मेरे मान लीजिए कपड़ों पर गिर गई, ठीक है। Circle the words for which you can use drops of. उन वर्ड्स को सर्कल करिए जिनके लिए आप ड्रॉप्स ऑफ यूज़ कर सकते हैं। ड्रॉप्स ऑफ ब्रेड, ब्रेड की बूंद, ब्रेड लिक्विड नहीं है तो इसके लिए ड्रॉप यूज़ नहीं होगा। ड्रॉप्स ऑफ कैरेट, कैरेट भी लिक्विड नहीं है, गाजर की बूंद ये भी गलत है। ड्रॉप्स ऑफ जूस, जूस की ड्रॉप हो सकती है, जूस क्योंकि लिक्विड है। ड्रॉप्स ऑफ वाटर तो होता ही है, ड्रॉप्स ऑफ मिल्क भी हो सकता है, दूध की बूंदें। ड्रॉप्स ऑफ कॉटन नहीं हो सकता, कॉटन सूती कपड़ा जो आप पहनते हैं तो कपड़े की बूंद नहीं हो सकती है। सॉल्ट की बूंद नहीं होंगी, सॉल्ट के ग्रेन्स होंगे, ग्रेन्स कण, ठीक है। ड्रॉप्स ऑफ राइस भी नहीं हो सकता, ड्रॉप्स ऑफ ऑयल हो सकता है। ओके, तो इनको आप सर्कल कर देंगे। Next is fill in the blanks choosing words from the box. Box से वर्ड्स को चूज करके ब्लैंक्स को फिल करना है। वर्ड्स है bag, tube, cup, box, slice. Okay, so a blank of milk, आप क्या कहेंगे? Bag of milk, milk liquid होता है तो वो आएगा कप में, अ कप ऑफ मिल्क, यहाँ पर आप कप फिल करेंगे। A blank of bread, bread के होते हैं slices, a slice of bread. A blank of toothpaste, toothpaste tube में आता है, so a tube of toothpaste, tube. A blank of pencil, pencil box में होती है, so a box of pencil. A blank of clothes, clothes कपड़े बैग में आप रखते हैं, so a bag of clothes. Okay, a cup of milk, a slice of bread, a tube of toothpaste, a box of pencil, a bag of clothes. Now rearrange the words from the box to form proper sentences in the given space.
ये कुछ सेंटेंसेस हैं लेकिन आगे पीछे हो गए हैं, आपको इन्हें फिर से अरेंज करना है। जैसे राघव बुक टुक हिज, कोई इसमें चार वर्ड्स हैं लेकिन चारों आगे पीछे। अगर आप पहले राघव लिखे फिर टुक लिखे, Raghav took his book, Raghav ने उसकी बुक ली, अब ये सेंटेंस सही है। तो ऐसे ही जो सेंटेंसेस हैं इनको आपको रीअरेंज करके नीचे लिखना है। रिमेंबर, याद रखना, to begin the sentence with a capital letter, ये आपको पता होना चाहिए। हिंट आपको मिल जाएगा कि वर्ड का जो फर्स्ट लेटर होता है, पहला जो शब्द होगा उसका फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होगा, बड़ा आप लिखेंगे, ठीक है। And end it with a full stop, और एंड करेंगे सेंटेंस को आप फुल स्टॉप से। One has been done for you. तो इसको आप ध्यान में रखेंगे, जब आप सेंटेंस लिखेंगे तो कैपिटल लेटर में लिखना है और जब सेंटेंस को एंड करेंगे तो फुल स्टॉप लगाना है। राघव बुक टुक हिज, ये किया हुआ है, राघव टुक हिज बुक। आगे है went Ramona school to, so ये होगा Ramona went to school, Ramona school गई। तो आंसर आप लिखेंगे, पहले आएगा Ramona, Ramona then went to school. Okay, next, they wearing are black both shoes. They मतलब वे, वेयरिंग मतलब पहनना, आर हैं ब्लैक काले, बोथ मतलब दोनों, शूज मतलब जूते। सो ये होगा they both are wearing, they both मतलब वे दोनों, उन दोनों ने पहने हैं ब्लैक शूज, काले जूते। सो दे में टी कैपिटल होगा, they both are wearing black shoes और लास्ट में full stop. Next is very these beautiful are butterflies. So ये होगा दीज बटरफ्लाइज, ये butterflies, these butterflies are very beautiful, ये बटरफ्लाइज बहुत सुंदर हैं। तो दीज में first letter capital, first alphabet capital होगा। These butterflies flies are very beautiful, beautiful, okay, और लास्ट में full stop. Now Moti go for a walk to likes. So Moti likes, Moti को पसंद है, likes to go for a walk, उसे वॉक पर जाना पसंद है। सो मोती में M capital, Moti likes to go for a walk और लास्ट में full stop. Next is monkey the took the naughty away banana. So ये होगा द नॉटी मंकी, शरारती monkey, the naughty monkey took away, took away मतलब ले लेना, took away the banana, naughty monkey ने बनाना ले लिया, छीन लिया। So the T capital, naughty N A U G H T Y, monkey M O N K E Y, the naughty monkey took away the banana, B A N A N A. Okay, तो इस तरीके से सेंटेंसेस को आप लिखेंगे। ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, आगे प्रोजेक्ट वर्क है। Ask people at home to allow you to touch and feel the following things in the kitchen. आप किचन में जाएंगे और अपनी मदर को बोलेंगे, अ, कि ये चीज़ें आपको टच करने दें। बनाना तो वैसे भी आप खाते होंगे, इनको टच करना है। सॉल्ट, नमक को टच करना है, ऑयल, तेल, फ्लावर, आटा, शुगर, चीनी, राइस, अ, चावल और वीट, गेहूं। Now choose any one that seem grainy, bring it to the class next day. अब इनमें से कौन सी चीज़ें ग्रेनी हैं, किनमें ग्रेन्स होते हैं, दाने होते हैं। बनाना में कोई ग्रेन्स नहीं होते, सॉल्ट में ग्रेन्स होते हैं, आप देखेंगे बहुत छोटे छोटे ही ग्रेन्स उसके होते हैं। ऑयल में कोई ग्रेन्स नहीं होते, फ्लावर का भी ग्रेन होता है लेकिन वो बहुत ही छोटा होगा, उसको आप क्लास में नहीं ला सकते। शुगर में तो ग्रेन्स होते ही हैं, चीनी के दाने होते हैं, राइस के भी ग्रेन्स होते हैं, वीट के भी ग्रेन्स होते हैं। तो इनमें से किसी भी एक चीज़ को अगले दिन फिर आप क्लास में लेकर आएंगे। ओके, दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, इसी के साथ चैप्टर ओवर होता है। होपफुली बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching.